हाई फ्रेंट्स वेलकम बैक टो मैं चानल एजे टॉक्स दोस्तों आपको पताई होगा कि मैं काफी दिनों से टेलीग्राम प्रीपेड टास्क के बारे में काफी वीडियो बना चुका हूं आपको मैंने कई अलग अलग तरीके बताए कि किस तरह से ऑनलाइन स्कामर्स आपको अलग अलग तरीकों से ठगते हैं शुरुआत में कुछ आपको इलालस दिया जाता है सौटेट सो रुपए दे करके और बाद में आपसे कुछ प्रीपेड टास्क कराए जाते हैं तो इसके बारे में मैंने डिटेल से काफी वीडियो बनाई हुई है अगर आपने वीडियो से पूछते हैं पहला तो यह है कि काफी लोग खुशी जाहिर करते हैं कि मैंने इतने कमा लिए उतने कमा लिए क्या कमाना सेफ है या नहीं है मैंने अपना अकाउंट नंबर दे दिया है यूपी आई डी दे दी है तो क्या मुझे कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी कल को ज तो कैसे इतने सारे अकाउंट कैसे इतने सारा फंड को मैनेज करते हैं उसके बारे में बात करेंगे और तीसरा हम बात करने जा रहे हैं जिसमें आपको बताऊंगा कि मनी म्यूल क्या होते हैं और आपको मनी म्यूल बनने से कैसे बचना है तो यह तीन में मुद्दे हैं जिसक स्कामर्स को लूट लिया तो पहला कमेंट पड़ते हैं भाई मैंने उनको स्टैम कर लिया 600 रुपीज से फिर लिखा है I earned 750 रुपीज स्कामर्स अगला कमेंट आया है मैंने भी प्रीपेट टास्किप करके एक हजार रुपे कमाए और लेफ्ट कर दिया मुझे आज 325 रुपे आ गए थैंक यू फो मेकिंग सच वीडियो उसके बाद एक भाई ने लिखाया कि I have received so many calls like this but every time I get 150 rupees on phone pay by the scammer उसके बाद भाई ने लिखाया कि I got 400 rupees just और मैंने सामने से block कर दिया उनको इस तरह बहुत सारे कमेंट्स हाँ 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 I got 1000 today and didn't pay even one rupees तो इस तरह के बहुत सारे कमेंट्स हैं किसी ने 900 रुपे कमा लिए किसी ने 2700 रुपे कमा लिए तो आप देख सकते हो किसी ने 1500 कमा लिए और कई लोगों कमाने के बाद यह video सर्च किया और उसके बाद उनको पता चला कि यह स्कैम है और स्कैम होने की जानकारी के बाद उन्होंने तास्क छोड़ दिया है एक और कलकुलेशन पढ़ते हैं जिसमें एक भाई ने जिनका की खेल कूत के नाम से अगाउंट है उन्होंने एक पूरी कैलकुलेशन दी है तो चलो थोड़ा समझते हैं कि आप इससे अधिक्तम कितने पैसे कमा सकते हो यानि कि आप स्कैमर को कितना स्कैम कर सकते हो तो इन्होंने जोईन किया था मालीजी जोईन किया था उस समय 22,23,24 यह टास्क चल रहे थे और आम तर पर यह टास्क फ्री होते हैं जिसमें कि इनको 50 रुपे पर लाइक के या पर रिव्यू के जो भी उनका टास्क है उसके 50 रुपीज पर टास्क मिलने वाले थे तो इनको आज कितने मिल गए 500 रुपे साथ में इनको बोनस मिला था यह टास्क का क्योंकि पहली बा आपको मिल गए free of cost कल मिल चुके हैं आपको अब इन्होंने अगले दिन जब टास्क खेलना शुरू किया जो कि सुबह पॉने दत बज़े से शुरू होता है तो पहले तीन टास्क 123 इसमें वापेस डेट सो मिल गए 50 रुपे के हिसाब से अब आता है 456 तास्क इसमें से टास्क था जो कि प्रीपेड टास्क था इसमें उन्होंने 2000 रुपे किये 2000 रुपे करने पर इनको 2800 रुपे का वाधा किया 40 परसेंट के हिसाब से तो 2800 रुपे जब इनको वापिस भी मिल गए यानि कि 2000 लगाया अठाइस सो मिल गए तो प्रॉफिट कितने का हुआ 800 रु टास्क करने के मिल रहे थे अब वह 100 रुपे मिलेंगे तो यहां पर भी एक बोनस है जिसका कि आपको इलालस दिया जाता है कि आप एक प्रिपेड टास्क खेलोगे तो अगले जितने फ्री टास्क होंगे उनका जो अमांट मिल रहा था वह आपका डबल हो जाएगा तो तो अगले पढ़क में फिरसे जो 11 रुपेड टास था नियम के इसाब से आप सिर्फ एक प्रिपेड टास्क्त को स्किप कर सकते हैं तो भाही ने क्या किया वह प्रिपेड टास्क कि सुप कर दिया और यह इन को अघुले पढ़ाओ में हर लाईक का फिर 50% यानि कि जो 100 मिल रहा था अब उसका 50% मिलेगा जो कि 50 रुपए है तो जो पंदरवा सोलवा और सत्रवा टास था उसमें पचास-पचास रुपए के साब से इनको 1500 मिले टोटल लेंग इनकी हो गई 2300 रुपए की उसके बाद भाई ने क्या किया उस ग्रुप को अलविदा कह दिया क्योंकि इनको सेंस था कि यह पूरा स्कैम है तो अगर आपको भी इससे कोई सब्सक्राइब करता है स्कैमर पर और आपके प्रोफाइल पर क्योंकि जब फर्स टाइम वाटसेप पे आप से पूछा जाता है कि आप क्या करते हैं अगर आप बोलो नल्ला हूं स्टूडेंट हूं तो समझ जाते हैं कि आप क्या पैसे होंगे नहीं दो हजाल ले लो बहुत है इससे अगर उन्हों देखा कि आप सॉफ्टेर एंजिनियर हैं या मार्केटिंग मेनेजर हैं या कोई ऐसी प्रोफाइल जहां पर की उनको ऐसा सेंस हो कि आपके पैसे हैं देने के लिए तो यह आपको अगला टास्क भी खिलाते हैं माल उनकी फ्री में जो कमाया सो कमाया 2000 का थाइस वहा 30,000 का तालिछ रुपय हुआ यहां पर आपका ट्रस्ट बिल्डप हो चुका है और इतना ज़्याद आपको विशात हो जाता है कि आप लाखों में इन्वेस्ट कर देते हैं और इन्वेस्ट करने के बाद यहीं पर आके कम एक मैडम थी उनका भी कल मेल आया था जिसमें की 16 लाग रुपए उनके चले गए तो जिनको पैसे शुरू में मिल चुके हैं चुकी उनको मिल चुके हैं इसलिए वह कहते हैं नहीं यह तो अच्छी चीज है लेकिन जैसे ही आपका नुकसान हो जाता है फिर आपको लगता है कि यह स्काम है तो अब आपको डिसाइड करना है कि आपको इनके गेम्स खेलने हैं या नहीं खेलने आपको इनसे पैसा लेना है या नहीं लेना है इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखना ताकि आपको पता चले कि इस तरह का पैसा लेने के नुकसान भी है और वो क्या या नुकसान है इसी के बारे में हम आगे बात करेंगे तो अगला comment लेते हैं अगला comment है रेहान जी का रेहान जी है कहते हैं कि भाई I think this cameras Chinese या Malaysians होते हैं ठीक है मुझे ये समझ नहीं आता कि पैसा इंडियन अकाउंट में deposit करते हैं फिर पेपर कैश इतना सारा withdraw कैसे कर लेते हैं अगर दूसरे अकाउंट को transfer करते भी हैं तो trace हो सकता है chain कहीं तो जाकर end होगी ना फिर वो लिख रहे हैं कि या पुलिस इतनी technically इतनी intelligent नहीं है हो सकता है पुलिस भी इन से मिली हो तो इस तरह का एक doubt है जो कि रहान जी ने यहां पर raise किया है अब हम अगले comments पर चलते हैं जहां पर आपको आपके सवालों का जवाब मिलने वाला है कि इतने सारे accounts कहां से आते हैं इतने सारे फरजी अकाउंट कहां से आते हैं इतने सारे लोगों को जो यह ट्रांजेक्शन किया जा रहा है दो हजार रुपए से लेके लाखों तक का जो रिटन दिया जा रहा है वो कहां से हो रहा है कौन कर रहा है और अगर कर रहा है तो पकड़ा क्यों नहीं ज पास नहीं कर सकते हो तो मेरे पास आपके लिए जॉब अपॉर्चुलिटी है तो मैंने का बोलो बताओ कौन सी जॉब अपॉर्चुलिटी है तो उसने बोला कि आपको को ट्रांजेक्शन करनी है दूसरों को जो न्यू एड हो रहे हैं लाइक ही गेव मी 1500 रुपीज और मुझे इस पेमेंट को आगे 500-500 रुपे के हिसाब से अलग लोगों को ट्रांसफर करनी है तीक है समझ गया अगला एक और कमेंट पढ़ लेते हैं बिल्कुल सिमिलर सा कमेंट है जिसमें गौरफ के ब्लॉग भाई सावे उन्होंने लिखा है उन्होंने लिखाया कि यह सब मेरे साथ हुआ है Google Reviews टास्क लेकिन मेरे पैसे डूबे नहीं है लेकिन मेरे साथ कुछ अलग हुआ है तो मतलब इनके साथ क्या अलग हुआ है वो जानना बहुत जरूरी है यहाँ पर मुझे शक हो रहा था वो मुझे यूपी आई देते हैं कि हर यूपी आई पर 1.500 रुपए ट्रांसफर करो और हम 180 रुपए देंगे ठीक है और पैसे मुझे मेरे अकाउंट में आ जाते हैं मतलब कि इन्होंने आगे यूपी आई पर ट्रांसफर किया अब मालीजे पूरे अगे पड़ते हैं जब मैं पूछता हूं कि आप क्यों नहीं करते हैं तो बोलते हैं कि हम आपको Finance Employees Department के लिए हायर कर रहे हैं ऐसे करते करते यह मुझे बहुत सारे यूपी आई देने लगे लेकिन मैं समझ गया था कि कुछ गड़बढ है मैंने बहुत बार पूछा कि य सब लीगल है जो यूपी हम दे रहे हैं वो हमारे क्लाइंट्स है मुझे दो-तीन दिन यह रियल लगा क्योंकि पैसे तो मेरे आही रहे थे अब मैं देरे समझ रहा था कि यह पूरा स्कैम है यह पैसे ट्रांसफर हम से करवा रहे हैं यह बहुत क्लेवर हैं इंग्लिश बो अवेरनेस लाई जाए तो अब हम समझते हैं कि यह पूरा जो गडबर जाला है यह क्या है कैसा यह नेट्वर्क है कि इतनी पैमेंट्स कैसे कहां किसको कैसे ट्रांसफर हो रहे हैं तो यहां पर देखो सबसे उपर है स्कैमर अब इसको दो तरह के लोगों की जरूत है पहल करने से कहां कौन सा पैसा Money Management बेसिकली टो एक उनकोी मश्व Понی मैणेमेंट्स क Bluetooth करने के लिए जो की मजर्द करने हैं जो कि आप कह सकते हो कि Money और एक वो जिनको कि लूटना है जिन से पैसे लेने हैं और खुदको झो पैसे मिलेंगे उसके लिए उनको चाहिए money mules money mules क्या होते हैं उसकी definition समझा देता हूँ money mules वो होते हैं जिनके खातों के माध्यम से ठगी किया हुआ पैसा इन स्कैमर्स के द्वारा निकाला जाता है इसकी अलग से opening होती है भाई साब और बहुत सारे जंदन योजना में खुलाए गए खातों में भी इस तरह के स्कैम्स का पैसा आ रहा है और इसकी कई सारी हेडलाइन्स पहले भी बनी है जिसकी हैडलाइन्स आप देख भी सकते हो तो यह ऐसे गरीब या मजदूर लोगों के अकाउंट को हायर करते हैं कि आपके अकाउं से नेटवर्क पर वापस आते हैं तो यहां पर क्या होता है यह जो आप देख रहे हो कि यह टेलीग्राम ग्रूप है इसमें बहुत सारे विक्टिम्स जुड़े हुए विक्टिम्स कौन है जो है टास्क्राइब के मेरे पास में तो पहला टास्क हुआ दूसरा टास्क तो इनको यह नहीं पता कि कोई कोई टास्क चल रहा है वहां पर या कोई अलग इस तरह की एक्टिविटी वह कर रहे हैं इनको सिर्फ इतना मालूम है कि हमको पैसे ट्रांसफर करने हमको यूपाई कोड़ाएगा उस यूपाई में को डेड़ सो रुपे ट्रांसफर कर दे सब्च तो पहले 2,000 रुपे जो पे किय थे वह किस को पे技 थे अगले 30,000 का इन मालूम है इसको को यहां नहें टेजनिके के ऐसे कई सारे victims को पैसे दिये है तो money agents का काम क्या है victims को पैसे देना तो उसने 500-500 करके 10 लोगों को पैसे दिये अब उन 10 में से कोई एक victim जो 2000 का टास्क खेल जाएगा वो 2000 रुपए इस money agent के खाते में टांस पर कर देगा समझ गया तो इसको भी पैसे मिल रहे है उनको भी पैसे मिल रहे है लेकिन scammer का क्या involvement है यहाँ पर कुछ भी नहीं ना तो उसका खाता है ना उसका कोई face है कहीं कुछ भी reveal नहीं हो रहा है scammer का अब ये दोनों लोग आपस में एक दूसरे को नहीं जानती उदर जो victim होते हैं उनको ये लगता है कि scammer ये company है real में कोई marketing company है वो हमें pay कर रही है वो ये दिमाग नहीं लगा रहे कि ये अलग-अलग payment अलग-अलग खाते से क्यों आ रही है या फिर हम जो payment कर रहे है वो अलग-अलग खातों में क्यों कर रहे है अगर कोई आपको मीडिया ग्रूप बता कर जॉइन कर रहा है कि मैं ग्लोबल मीडिया प्लैटफॉर्म से बात कर रहा हूं या मैं ओमनी कॉन से बात कर रहा हूं तो फिर यह जो पैसा हम दे रहे हैं वो गूगल को क्यों नहीं दे रहे हैं वह मेरे ही केस में अगर लेया जाए तो मुझे जू स्काइनर दिया गया था किसी पौलट्री फाहराम का था थीख DAY तोम पॉल्ट्री फम Сोने वग सब् cash major तो आपको 500 पर मिल जाएंगे 120 पर मिल जाएंगे आप किसी के खाते पैसे ट्रांसफर करो जागर कि हम आपको इतना रिटन दे देंगे उसको तो यह लग रहा है कि हम पाइनेंशल कंट्रोलर हैं बैंक हैं लेकिन उसको यह नहीं पता कि साथ में उसके साथ भी स्कैम चल रहा है तो इस पूरी नेटवर्किंग में अगर आप देखोगे कि जो भी यह पैसे आपस में आदान-प्रदान हो रहे हैं यह सारे पैसे विक्टिम्स और एजिंट्स एजिट्स को में विक्टिम्स ही हैं जो एक दूसरे को पैसा ट्रांसफर कर रहे हैं तो अब इसकैमर को पै 10-1,000,000 ऐसे जहें में 1-2 चाहिए उसे 1-2 लों को ठक चुकि आप तो हम मैं समझाता हूँ कि आपके लिए खतरनाक कैसे है कि अगर आपने 1.500 रुपे कमाएं है तो खतरनाक ऐसे हैं कि अगर किसी एक विक्टिम में माली जी विक्टिम नमबर 3 ने जाकर के पुलिस में केस कर दिया कि भाई या मेरे साथ फ्रॉड हुआ है 500,000 रुपे अब उसने क्या किया बैंक बीजा करके एक रिवर्सल फॉर्म मनी रिवर्सल फॉर्म या रिफट फॉर्म फिल किया यह मैंने तीन लाग रुपी पेकिये थे और मुझे यह रिफॉंटी से पेकिये थे बैंक, पुलिस की मदद से, जो FIR भी उस विक्टिम ने कर रखी है, उसकी मदद से ये देखती है कि आपने पैसे किसको दिये थे, तो किसको दिये थे अपने पैसे, एजेंट को दिये थे, ठीक है, आपने पैसे किसी स्कैमर को नहीं दिये है, आपने एजेंट को दिये है पै करता देखा जाएगा कि यहाँ से आगे पैसा कहां т्रांसफर किए तो जो आप पैसा कर रहे हो खुश हो रहे हो 600 कमाए 800 सो कमाए बारा सो कमाए ध्यान रखना अगर आपके अकाउंट में दो लाग पांच लाग रुपए की राशी पड़ी है तो बहुत जादा मुम्किन है कि जब ये पूरी कडिया जोड़ी जाएंगी तो आपका अकाउंट भी सीज किया जाएगा भले ही आपने 500 रुपए रिस तो ये पूरा जो जाल है जो पूरी नेटवर्किंग है उसमें फसने वाला कौन है आप आप ही हैं फसने वाले तो खुश होने की जरुवत नहीं है पाप का पैसा है अगर हो सके दूर रहिए और अगर ले भी रहे हैं तो ऐसे खाते में लीजिए जहां पर आपका रेगलर पैसा ना आता हो और उस अकाउंट के सीज होने से आपको कोई प्रॉब्लम ना हो कोई भी पुलिस केस बनता है आपका भी नाम शामिल किया जाएगा अगर एक दिन के भी पूछता चुई और आपको उसमें परिशानी उठानी पड़ी तो इसके जिम्मेदार कौन है आप जाने अंजाने कैसे भी फसेंगे आप स्कैमर नहीं फसता है पूरी विवस्ता ऐसी बना के रखी होती है कि जो मनी म्यूल है जो गाउवाला है जो मजदूर है जिसका जंधन का अकाउंट खोला गया है उसके पैसे इमीडियेटली कैश में कलवा लिए जाते हैं उनके अका तो यह भी नहीं पता कि उसके कितने खाते खुले हैं तो यह क्या करते हैं किसी चोटे शहर से वह सारा पाईसा निकाल लेते हैं और यह सब कुछ इमीडियेट बेसे पर होता है अगर एकाद अकाउंट बंद भी कर दिया गवर्मेंट ने तो आपको क्या करना है पैसे लेन तो अमीद करता हूँ कि आप पूरी तरह से समझ चुके होंगे कि यह स्कैप कि स्टरके चल रहे हैं और खासकर इसका जो मनी सर्कुलेशन पार्ट है वो कैसे काम कर रहा है Scammer क्यों नहीं फस्ता Scammer इस लिए नहीं फस्ता क्योंकि वो कहीं पिक्चर में है ही नहीं सब जगा एजेंट्स विक्टिम्स बस यही लोग हैं जो की अंत में फस्ते हैं इन्हीं लोगं के उपर कारिवाईयां भी होती है तो अगर आप इस तरह का पैसा ले रहे हैं तो प्लीज वाटसेप का वो स्क्रीन शॉट भी हमेशा आपने पास रखिए टेलीग्राम का भी वो गुरूप का स्क्रीन शॉट हमेशा रखिए तो हो सके तो स्क्रीन रिकॉर्डर लगागर के उसकी सारी कन्वर्सेशन बिफोर आप से इंक्वाइरी करेंगे उनको जवाब नहीं दे पाओगे यह पैसा कहां से आया और आप इस मनीर ट्रेल में कैसे शामिल हुए हैं आपको भी परिशानी उठानी पढ़ सकती है क्योंकि आपको भी स्कैमर समझा जा सकता है तो आपको क्या करना है मैं तो यही कहूंग हाथ जोल लो stay away from this 800 रुपए 500 रुपए 800 रुपए से कोई जिन्दगी बदलने वाली नहीं है अल्टीमेटली वो किसी विक्टिम का ही पैसा है और विक्टिम गाली देगा तो वो गाली भी शेयर में आपके पास पहुंचेगी उसकी बद्दुआएं भी शेयर में आपके वो तक ट्रांसफर हो जाएंगी समझ रहें आप तो आज के लिए सिर्व इतना ही फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ वीडियो को अन तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया और सबसे इंपॉर्टन चीज जो मैं हमेशा कहता हू जयों चैनल पर नये हैं सब्सक्राइब कीजिए और अगर अपने रिष्द्रारों और दोस्तों का भला चाहते हैं आपके साथ चाहे इसका हो चुका हो चाहे ना हो चुका हो चाहे आप बच गए हो लेकिन उनका भला तो चाहो तो आपके सुप चिंतक है जो आपके मित्र है उन तक तो इसको शेर करो